क्लास में फर्स्ट आने का बेस्ट उपाय?
KseKoshish।
हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे एक interesting interesting chapter heredity and evolution, आनुवंशिकता और जैव विकास। ये तो इतना इंटरेस्टिंग क्यों है, इसके लिए हमें थोड़ा सा रिवीजन करना पड़ेगा। याद करो हमने जब कोशिका के बारे में सीखा था, कोशिका के बीच में है एक नाभिक या न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर है बहुत सारे क्रोमोसोम या गुणसूत्र, हर गुणसूत्र के दो हिस्से होते हैं और ये गुणसूत्र बना होता है डीएनए से, जिसको कहते हैं जेनेटिक मटेरियल। और ये डीएनए जो है आनुवंशिक सामग्री, इसके ऊपर कई कड़ियाँ बनी हैं, छोटी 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 छोटी। हर कड़ी में प्रोटीन का एक सीक्वेंस होता है जो एक आनुवंशिक लक्षण का फॉर्मूला होता है। जैसे कि आप लंबे होंगे उसका एक अलग फॉर्मूला होगा, अगर आपकी आंखें ब्लू होंगी उसका अलग फॉर्मूला होगा, अगर आपकी आंखें ब्लैक होंगी उसका अलग फॉर्मूला होगा। और दोनों एक ही लक्षण के दो समान जो जीन हैं वो दोनों क्रोमोसोम के दोनों गुणसूत्र के समान जगह पे स्थित होते हैं। प्रजनन के टाइम पर ये क्रोमोसोम पेरेंट से चिल्ड्रन में ट्रांसफ़र होते हैं। कैसे, इसको देखा जाए। जो एक कोशिका वाले ऑर्गेनिज्म है जैसे पैरामीशियम, बैक्टीरिया, अमीबा, ये कैसे करते हैं, इधर देखो जरा। पहले तो इनका न्यूक्लियस डिवाइड होकर दो हो जाता है, फिर इसका साइटोप्लाज्म थोड़ा बीच में संकुचित हो जाता है, फिर दो सेल्स बन जाती हैं जो मदर सेल के साथ आइडेंटिकल है। अब ये भी फिर डिवाइड करेंगी, फिर भी आइडेंटिकल बनेगी, तो कई पीढ़ियां बन जाएंगी, वो भी आइडेंटिकल बनती जाती है। सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है थोड़ी विविधता हो, जो आती है लैंगिक प्रजनन या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है बहुकोशिका वाले ऑर्गेनिज्म में। आप तो जानते ही हो, बहुत सारे कोशिका बनाते हैं ऊतक, ऊतक बनाते हैं अंग, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए ज़रूरत है कि प्रजनन के अंग हो और एक प्रजनन प्रणाली भी हो। प्रजनन प्रक्रम का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि पेरेंट्स के जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जो अभिलक्षण हैं, वो संतान में आना। इनको देखो, जो संतान है इनमें फादर और मदर दोनों के लक्षण दिख रहे हैं या नहीं। बाल देखो, आईब्राउज देखो, नाक देखो, चिन देखो, दोनों का मिक्सचर आपको लग रहा है, तो विविधता आ रही है। हर पीढ़ी में इस तरीके से विविधता एक एक्यूमुलेट करती है और जितनी विविधता आती है वो किसी भी प्रजाति के जीवित रहने के लिए बहुत बहुत ज़रूरी होता है। एक एग्जाम्पल आप देख लो, कोविड वायरस चारों तरफ से फैल रहा है। आप देख रहे हो ना कि पहले आया था अल्फा वायरस, फिर आया बीटा, फिर आया गामा, फिर डेल्टा, फिर ओमिक्रॉन। ये बार बार म्यूटेट करता जा रहा है, विविधता लाता जा रहा है, इसलिए ये चलता ही जा रहा है, ख़त्म ही नहीं हो रहा। तो आनुवंशिकता क्या हुई कि हर पेरेंट से बच्चों में, पेरेंट से संतान में अभिलक्षण का ट्रांसफ़र होना, इसको हम कहते हैं आनुवंशिकता। तो ये जो वंशगत लक्षण होते हैं ये कैसे ट्रांसफ़र होते हैं, इसका स्टडी किया था मेंडल नाम के साइंटिस्ट ने। उन्होंने मटर लिए और एक मटर लिया जो पीला कलर का था और एक था ग्रीन कलर का। उन्होंने देखा कि कुछ लक्षण होते हैं जो बड़े प्रभावशाली होते हैं और कुछ होते हैं जो अप्रभावी होते हैं। तो ग्रीन वाला कलर का जो जीन था, जो वंशाणु था, वो अप्रभावी था, उतना उतना डोमिनेंट, वो रिसेसिव था। और येलो वाला जो था वो था डोमिनेंट, एकदम प्रभावशाली। तो येलो वाले का जो जीन्स थे वो थे कैपिटल वाई कैपिटल वाई और ग्रीन वाले के जीन्स थे स्मॉल वाई स्मॉल वाई। इन दोनों का जब क्रॉस हुआ, जो नेक्स्ट पीढ़ी बनी वो बने सारे कैपिटल वाई और स्मॉल वाई। जहाँ कैपिटल वाई है यानी कि प्रबल है, वहाँ ग्रीन वाई का तो छोटे वाई का तो कोई चांस ही नहीं है, तो ग्रीन कलर आगे नहीं आ पाया, सेक्स जनरेशन पूरा हुआ येलो। पर अब नेक्स्ट जनरेशन जब उनका जब प्रजनन हुआ, वो जब एक दूसरे से रिप्रोडक्शन हुआ, तब आप देखो नेक्स्ट लेवल पे जो एक एक बनता है कैपिटल वाई कैपिटल वाई, वो तो प्रबल येलो है। दो बनते हैं कैपिटल वाई और स्मॉल वाई, उसमें भी येलो प्रबल है इसलिए ग्रीन दिखता नहीं है। और एक बनता है स्मॉल वाई स्मॉल वाई, दोनों ग्रीन एक साथ हैं इसलिए वो ग्रीन बनता है। तो एक बार फिर से देखो, पेरेंट्स में था एक ग्रीन और एक येलो, फर्स्ट पीढ़ी में आया सारे येलो, सेकंड पीढ़ी में तीन येलो और एक ग्रीन। इस तरीके से संतान में वो कैरेक्टरिस्टिक्स चलती हैं। वंशगत लक्षण के साथ साथ लिंग निर्धारण भी होता है, gender determination. For example, mother के क्रोमोसोम, रिप्रोडक्टिव क्रोमोसोम है एक्स और एक्स और फादर के हैं एक्स और वाई। जब रिप्रोडक्शन होता है तो अगर संतान में एक्स और एक्स आता है तो वो गर्ल चाइल्ड होता है, और जब एक्स और वाई एक साथ होते हैं तो वो बॉय चाइल्ड बनते हैं। मैं आपसे बार बार बोल रही हूँ, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी से तीसरी पीढ़ी, यानी कि एक एक चेन की तरह चल रहा है और इसको हम कहते हैं जैव विकास या EVOLUTION. चलो देखते हैं कैसे। सपोज एक बाग गार्डन है, गार्डन में बहुत सारे हरे भरे पत्ते हैं और हर पत्ते पे कुछ ग्रीन कलर के बीटल्स या भृंग हैं, तो और कुछ लाल कलर के भृंग हैं। एक कौवा आता है, वो भृंग खाने बहुत पसंद करता है, तो वो ग्रीन को खाएगा या रेड को खाएगा? ग्रीन तो दिखेगा ही नहीं, ग्रीन पत्ते के ऊपर ग्रीन देखना मुश्किल है, रेड बड़ी आराम से दिख जाती है, तो वो जाके पट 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 रेड को खाना शुरू कर देता है। तो अगर भृंग या बीटल्स जिंदा रहना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि रेड कलर कम हो और ग्रीन कलर ज़्यादा हो। इसके लिए वो क्या कर सकते हैं, एक तो जब रेड बीटल्स ख़त्म हो जाते हैं केवल ग्रीन ही रहेंगी, तो ग्रीन एक दूसरे के साथ मिलकर रिप्रोड्यूस करेंगी, तो सारे प्रजाति जो बनेंगे सारे ग्रीन ही बनेंगे। एक और तरीका होता है, ग्रीन और रेड दोनों हैं और उस जगह से एक हाथी गुजरा, उस हाथी ने बहुत सारे पेड़ पौधे बुशेस सब कुचल दिया, झाड़ी वाड़ी सब कुचल दिया, तो बहुत सारे रेड और ग्रीन मारे गए। जो बचे उसमें से कितने ग्रीन थे और कितने रेड थे। अगर रेड सारे खत्म हो गए तो केवल ग्रीन ही ग्रीन रह जाएंगे, अगर रेड बहुत कम हो गए तो रेड की संख्या कौवे आके उसको फटाफट खा जाएंगे और बचेंगे केवल ग्रीन ही ग्रीन। ये दूसरा तरीका है जिसको हम एलिफेंट्स फुट मेथड भी कहते हैं।
एक तीसरा तरीका भी है। सपोज एक लाल भृंग था, एक कौवे ने उसको चोंच में उठाया और कौवा जब उड़ रहा था वो चोंच से गिर गया और वो गिर के गिरा कहाँ? जहाँ बहुत सारे ग्रीन बीटल्स थे। तो वो लाल ग्रीन के साथ रिप्रोड्यूस करता रहा और एक टाइम आया जब या तो सारे ग्रीन बन गए या काफ़ी सारे लाल भी उसमें आ गए। अब एक सिचुएशन सोचो कि सारे ही ग्रीन बीटल हैं, पीढ़ी पे पीढ़ी पे पीढ़ी वो ग्रीन बीटल ही तैयार हो रहे हैं, ग्रीन भृंग ही, हरे रंग के भृंग ही तैयार हो रहे हैं। का एक टाइम ऐसा आएगा कि वो ना किसी दूसरे कलर के भृंग के साथ रिप्रोड्यूस करने के लायक ही नहीं हो जाएंगे, क्योंकि उनके शरीर में इतने सारी चेंजेस आ गई हैं। तो ये जो फिजिकल लक्षण होते हैं, चलो इसको हमने समझा कि ये होते हैं आनुवंशिक यानी कि इनहेरिटेड ट्रेट्स। कुछ होते हैं उपार्जित ट्रेट जो आनुवंशिक नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, उस जगह पे सूखा पड़ गया, पेड़ पौधे एकदम कम हो गए, तो भृंग को भी खाने को कम मिला, तो उनका साइज छोटा होता गया। उनका जो रिप्रोडक्शन हुआ, because उनको अच्छी तरह से न्यूट्रिशन नहीं मिला या उनके जो संतान भृंग हुए वो भी छोटे छोटे हुए। पर फिर बारिश हुई, अच्छी हरी भरी चारों तरफ हो गया, भृंग ने खूब हरा भरा खाया, खाकर वो फिर से फूल गए और फिर बड़े हो गए। तो इनके जेनेटिक मटेरियल में चेंज नहीं आई थी, ये चेंज आई थी उनके शक्ल सूरत में, क्योंकि उन्हें भोजन नहीं मिल रहा था। तो ये जो सारे तरीके मैंने आपको बताए, ये थे प्राकृतिक चयन के तरीके। इस तरह से विकास कैसे होता है, आपने देखा ना, लाल कौवा खा गया, सिर्फ ग्रीन बचा, या कौवे ने एक रेड को कहीं और गिरा दिया, या हाथी आके चला गया। ये सारी जो चीज़ें हैं ये प्राकृतिक चयन के प्रोसेसेस हैं। और एक होता है कृत्रिम चयन जो मानव करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, 2000 साल पहले मानव खाते थे जंगली बंद गोभी, और धीरे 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 उन्होंने बंद गोभी पर एक्सपेरिमेंट करना शुरू किया। जहाँ वो बंद गोभी के सिर से लेते थे तो वो नॉर्मल बंद गोभी बनती थी, जहाँ वो उसके केवल फूल को लेने की कोशिश करते थे तो फूल गोभी बन गई, और जहाँ उन्होंने कोशिश किया कि फूल और स्टेम दोनों मिले हमें तो वहाँ ब्रोकली बन गया, और जहाँ वो केवल स्टेम ही स्टेम लेने की कोशिश करते वहाँ गांठ गोभी बन गई, जहाँ केवल पत्ते ही पत्ते लेते थे तो वो बन गया केल, जो आजकल बहुत साग की तरह लोग खा रहे हैं। तो देखो, एक था जंगली बंद गोभी, उससे कितने सारे टाइप के विकास हुए और अलग-अलग प्रोडक्ट्स बन गए। कई लोगों का मानना है विकास का मतलब जो प्रजाति बाद में आते हैं वो एडवांस्ड प्रजाति हैं, जो पुराने प्रजाति हैं वो लोअर लेवल के, पर ऐसा नहीं है। जैसे एक पेड़ पे बड़ी-बड़ी शाखाएं होती हैं, छोटी शाखाएं भी होती हैं, पुरानी शाखाएं होती हैं, नई शाखाएं भी होती हैं, और सारे एक साथ हारमोनी में रहते हैं। बिल्कुल उसी तरह लाइफ में, जैव मंडल में ये सारी शाखाएं एक साथ रह रही हैं। कुछ लोग आपको बोलेंगे मानव पिरामिड के सबसे ऊपर है, पर पिरामिड तो है ही नहीं, ये एक पेड़ की तरह है, इसीलिए इसको कहा गया है ट्री ऑफ लाइफ।
तो बच्चों, ये था हमारा चैप्टर HEREDITYandevolution। इस चैप्टर को आप एक बार वीडियो देख लो, फिर इसके बाद आप चैप्टर को एक बार पढ़ना एकदम क्लियर हो जाएगा। और, अ, आप अपने शब्दों में जाकर आंसर लिखना, जरूर आपको बहुत से नंबर मिलने वाले हैं, ये हमारा वादा रहा। और इसका राइटअप आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और आप हमारे तो सब्सक्राइबर आई होप आप बन चुके हैं, और हमारी जो इतनी सारी मीडिया है इस पर आप हमारे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि इस पर रोज़ हम एक मोटिवेशनल पोस्ट डालते हैं। आपको अगर अच्छा लगा, हमें तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। Thanks for watching.
KseKoshish।